नमस्ते, Kusum ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ गेहूं के आटे से बहुत ही हेल्दी और chatpata nasta की recipe शेयर करूंगी। तो इसके लिए आप वीडियो में पूरा बने रहिए और इस ये ना बहुत ही जल्दी पाँच मिनट में बनकर नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगी। सुबह के Breakfast में आप इसे बहुत ही ईजी तरीके से बना सकते हैं। बस इसे घोलिए, तवे पे फैलाइए और बनकर रेडी। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। इसके लिए आप वीडियो में बने रहिए। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, बच्चों के लंच बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए एक कच्चा आलू ली हूँ मैं, इसका जो ऊपर का छिलका है वो मैं उतार ली हूँ और इस तरीके से मैं इसे पानी में डाली हुई हूँ, क्योंकि जो आलू है ना आप इस तरीके से नॉर्मल टेम्परेचर पर छोड़ दीजिएगा तो बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं। और इसे आप हमें ग्रेट करना है। ग्रेट करने के लिए आप इस तरीके से नीचे में पानी ज़रूर रखिएगा ताकि हमारे जो आलू है वो काले ना पड़े। तो चलिए इसे हम फटाफट से पहले हम ग्रेट करेंगे। बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है फ्रेंड्स, इसके लिए आप पूरा वीडियो में बने रहिए। देखिए एक बड़ा साइज़ का मैं आलू ली थी, इस तरीके से मैं इसे ग्रेट कर ली हूँ। फटाफट से इसे आप सुबह के नाश्ते में बना रही हूँ तो ये फटाफट से बन भी जाएगी, पाँच मिनट में ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगी। तो चलिए इसे मैं ग्रेट कर ली हूँ एक आलू को। इस तरीके से देखिए आलू के लच्छे बन चुके हैं। अब ले लीजिए एक कटोरी यहाँ पर गेहूं का आटा, क्योंकि आज हम ना बहुत ही हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं तो इसके लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूँगी गेहूं के आटे। गेहूं के आटे से बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनेगा। तो इसे आप बड़े बॉल में शिफ्ट कर लीजिए। स्वाद अनुसार नमक लीजिए और जो हमने आलू ग्रेट करके रखी थी उसे ले लीजिए। यहाँ पर ग्रेटेड किया हुआ मैं चुकंदर ली हूँ। देखिए सबकी क्वांटिटी आप देख लीजिए फ्रेंड्स, उतना उतना ही आप लोग डालिएगा। यहाँ ग्रेटेड किया हुआ मैं ली हूँ गाजर, यहाँ पर बारीक कटा हुआ मैं ली हूँ टमाटर, एक छोटा साइज़ का मैं बारीक कटा हुआ प्याज ली हूँ। अगर आप बच्चे को तीखा नहीं खाना, बच्चे आपके तीखा नहीं खाते हैं तो यहाँ पर आप मिर्च नहीं डालिएगा। यहाँ पर मैं बड़ों के लिए बना रही हूँ तो यहाँ पर मैं मिर्च भी डाली हूँ। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता एक गिलास यहाँ पर अभी मैं पानी डाली हूँ, लेकिन बीच में अगर आपको पानी की ज़रूरत और पड़ेगी तो और पानी आप डाल सकते हैं। तो बस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। आप इतना इसे अच्छे से मिक्स करिएगा। उसके बाद यहाँ पर ना कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम मसालों में बना रही हूँ। और ये तो वेजिटेबल से भरपूर है, बच्चे आपके वेजिटेबल नहीं खाते हैं तो ये सब्जियों से भरपूर आप ये नाश्ता बच्चों को दे सकते हैं। देखिए मिक्स भी अच्छे से हो गई है, इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा आया है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं काली मिर्च का पाउडर डाली हूँ, थोड़ा सा अजवाइन और कलौंजी डाली हूँ। दो बड़े चम्मच के लगभग ले लीजिए सूजी, इससे हमारा नाश्ता जो है वो क्रिस्पी बनेगा, अंदर से नरम बनेगा, बहुत ही अच्छा बनेगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर इसे अब हम कर लेना है मिक्स। मिक्स कर लीजिएगा अच्छे से। और इसे ना आप सूजी जो अभी मैं डाली हूँ तो सूजी को थोड़ा फूलने भी दीजिएगा, तो इसे थोड़ा रेस्ट करने के लिए भी रख दीजिएगा मिला मिक्स करने के बाद।
चलिए अब अब ले लीजिए तवा, आप कोई सा भी तवा लीजिएगा, उसमें चिपकेगा नहीं, कोई सा भी आप लोहे का भी तवा ले सकते हैं या नॉन स्टिक में भी ले सकते हैं। बस इसे अब इसे oil में डालकर इसे आप चारों तरफ गोल इस तरीके से फैला दीजिए। फ्रेंड्स ये ना आप कोई सा भी शेप में भी बना सकते हैं, मैं इसे गोल शेप में बना रही हूँ, न इसे जीरो oil में भी बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। सुबह के ब्रेकफास्ट में सभी को ये नाश्ता की recipe जो है ना पसंद आएगी। और ये तो सब्जियों से भरपूर ये नाश्ता की recipe आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और हमारे साथ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये नाश्ता की recipe कैसे लगी। एक बार तो ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, मैं खुद बनाई थी तो बहुत ही टेस्टी बनी थी ये नाश्ता। तो चलिए इसे मैं अच्छे से फैला दी हूँ इस तरीके से। बस इसे आप तुरंत नहीं पलटिएगा, एक साइड से इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद ही इसे पलटिएगा। देखिए इस तरीके से, देखिए हमारा नाश्ता एकदम बनकर रेडी है। तो चलिए इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा जो है ये नाश्ता बनकर रेडी हुआ है और यूनिक और कुछ अलग नाश्ता लगे ना तो बच्चे भी इसे खुशी खुशी खाएंगे और हेल्दी भी है साथ में, तो बच्चे भी इसे खाना पसंद करेंगे और टेस्टी भी बहुत है फ्रेंड्स। तो देखिए इसे मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ। देखिए बहुत ही सॉफ्ट बनी है, ऊपर से क्रिस्पी बनी है। आप चाहे तो इसे दही के साथ या चटनी के साथ इसे आप खा सकते हैं और इसे आप अचार के साथ भी खा सकते हैं, सफ़र में भी ले जा सकते हैं। बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।